आजकल की बढ़ती पेट्रोल प्राइसेस डेली कम्यूटर्स के लिए यानी कि ऑफिस गोइंग और कॉलेज गोइंग लोगों के लिए बहुत बड़ी problem बन चुकी है और ऊपर से उनकी गाड़ियों का mileage भी कम हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी कुछ पांच चीजें जिस वजह से आपकी motorcycle या scooter का mileage जो है वो ड्रॉप हो रहा है। Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि mileage जो है वो आपकी scooter या motorcycle का कैसे ड्रॉप हो रहा है, किस वजह से ड्रॉप हो रहा है और उसको सही कैसे करना है, यह भी मैं आपको बता दूंगा इस शॉर्ट सी वीडियो में। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं पसंद आए तो कॉमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि क्यों नहीं पसंद आ रही है। ये वीडियो जो है वो motorcycle और स्कूटर्स दोनों के लिए एप्लीकेबल रहेगी और mileage जो है वो आपकी motorcycle का इस वीडियो को देखने के बाद तो डेफिनेटली बढ़ जाएगा अगर आप उन पांच चीजों पर ध्यान दे देंगे जो मैं आपको बता रहा हूं। अब जैसा कि आप सबको मालूम है कि जो आप Bike या scooter चला रहे हैं उसमें एक फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन डला हुआ है। फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन जो है वो उसमें एक स्पार्क प्लग दिया रहता है जो कि पेट्रोल को इग्नाइट करता है, फ्यूल और एयर के मिक्सचर को उसको जलाता है और अगर वो जल जाता है तो एग्जॉस्ट गैसेस बाहर निकल जाती हैं एग्जॉस्ट से और इंजन में पावर प्रोड्यूस हो जाती है। लेकिन अगर पेट्रोल सही से इग्नाइट नहीं होगा, यानी कि पेट्रोल और एयर का मिक्सचर इग्नाइट नहीं हो पा रहा है सही से, या स्पार्क प्लग में कोई problem है जिस वजह से वो इग्नाइट नहीं कर पा रहा है, उस वजह से आप ये सोचेंगे डेफिनेटली कि पेट्रोल जो है वो कम जलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इंजन का जो है सेम पावर प्रोड्यूस करने के लिए उससे ज्यादा फ्यूल कंज्यूम करना पड़ जाएगा क्योंकि स्पार्क प्लग उसको सही से इग्नाइट नहीं करेगा, जिस वजह से उतने फ्यूल पर पावर प्रोड्यूस नहीं हो पाएगी और इंजन जो है आपके फ्यूल टैंक से ज्यादा पेट्रोल खींचेगा और जो पेट्रोल है वो वेस्ट भी होगा आपका, क्योंकि सही से इग्नाइट नहीं हो पा रहा तो वो कार्बन डिपॉजिट्स के फॉर्म में वेस्ट होकर बाहर निकल जाएगा, लेकिन आपका जो पावर है वो सही से प्रोड्यूस नहीं हो पाएगी। तो सबसे पहला रीजन आप समझ गए होंगे कि स्पार्क प्लग अगर आपकी गाड़ी का खराब है तो वो एक बहुत बड़ी problem बन सकता है आपके mileage को लेकर। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, स्पार्क प्लग को जरूर चेक कराइए कि उसमें problem है या नहीं। जो एक नॉर्मल स्पार्क प्लग है फोर स्ट्रोक इंजन का, वो जो है दस से बारह हजार किलोमीटर का कंपनी उसमें चेंज इंटरवल देती है, रिप्लेसमेंट इंटरवल, कि दस से बारह हजार किलोमीटर वो चल सकता है। लेकिन मेरा रिकमेंडेशन यह है कि आप दस हजार किलोमीटर पर अपने स्पार्क प्लग को डेफिनेटली चेंज करा लें। स्पार्क प्लग ब्रांड्स का बता देता हूं, एनजीके या बॉश में से आप किसी पर जा सकते हैं, बाकी दूसरे ब्रांड्स को मैं प्रेफर नहीं करता हूं। अगर एनजीके मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना बॉश पर आप जा सकते हैं, बॉश इजिली अवेलेबल रहता है मार्केट में। दूसरी चीज यहां पर यह है कि अगर आपकी motorcycle या scooter में ड्रम ब्रेक्स हैं, जो मोस्ट प्रोबेबली स्कूटर्स में पीछे के व्हील पर आते हैं ड्रम ब्रेक्स, उसमें क्या होता है ब्रेक शू या ब्रेक पैड जो है वो खराब हो जाता है, तो मैकेनिक्स क्या करते हैं उसको टाइट कर देते हैं और कस्टमर भी कहता है टाइट कर दो, अभी पैसे नहीं है ब्रेक डलवाने के। तो वहां पर क्या होता है कि जब वो एक्स्ट्रा टाइट हो जाता है तो वो व्हील पर एक्स्ट्रा प्रेशर डालने लगता है, तो व्हील जो है आपका घुमाने में टाइट हो जाता है। तो इंजन जब व्हील को घुमा रहा है तो इंजन को ज्यादा पावर बनानी पड़ेगी उस व्हील को घुमाने के लिए, जिस वजह से इंजन का mileage ड्रॉप होगा। तो एज अ रिजल्ट आपका mileage जो है वो वहां पर गिर जाएगा। तीसरी चीज बता देता हूं आपको, यहां पर वीडियो थोड़ी सी फास्ट चल रही है, सोच के रखा था कि वीडियो को हम शॉर्ट एंड क्रिस्प रखेंगे और टू the point रखेंगे, जो कि हमेशा की SR Motoworld की आदत है, तो आज की इस वीडियो में भी यही होने वाला है। अगली चीज मैं आपको बता देता हूं, तो इंजन को आप एक एयर कंप्रेसर पंप की तरह समझिए या फिर अपन जिससे सांस लेते हैं लंग्स से उसकी तरह समझिए, क्योंकि इंजन जो है वो सांस लेता है, पावर प्रोड्यूस करता है और उसके बाद सांस छोड़ देता है बाहर। कुछ इस तरीके से इंजन जो है वर्क करता है। बहुत लेमैन लैंग्वेज में समझा रहा हूं, हर इंसान जो है वो इंजीनियरिंग पढ़ा हुआ नहीं रहता, तो जो हर इंसान जो है समझ सके उसी लैंग्वेज में मैं आपको समझा रहा हूं। तो इंजन को आपको जिस तरीके से समझ सकते हैं, इंजन जहां से एयर सक करता है वो होता है फ्यूल इंजेक्शन या कार्बोरेटर से वो सक करता है, पेट्रोल और एयर का मिक्सचर वहां पे मिक्स होता है और इंजन के अंदर तो जो वहां पर इंजन एयर सक कर रहा है, अगर वो एयर सक करने में हम इंजन में ब्लॉक कर देंगे उस जगह को, तो क्या होगा कि इंजन सही से एयर सक नहीं कर पाएगा। तो एज अ रिजल्ट क्या होगा, पेट्रोल जो है वो ज्यादा जाने लगेगा, एयर कम जाएगी, इस वजह से भी कंबशन प्रोसेस खराब हो जाएगा, पेट्रोल सही से जल नहीं पाएगा, अनबर्न्ड गैसेस ज्यादा निकलेंगी, कार्बन डिपॉजिट्स, पेट्रोल वेस्ट होगा आपका। तो क्या होगा, एयर नहीं जा रही है तो सही से ऑक्सीजन, आपको मालूम है आग जलाने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, वो सही से नहीं जा रही है, पेट्रोल सही से इग्नाइट नहीं होगा। तो कहने का मतलब यहां पर यह है कि अगर एयर फिल्टर आपकी गाड़ी का ब्लॉक है, उधर से एयर इंजन फ्रीली सक नहीं कर पा रहा है सुकून से, तो इंजन हाँफने लगेगा, सही से ना वो पावर प्रोड्यूस करेगा, ना परफॉर्मेंस डिलीवर करेगा और ना ही mileage डिलीवर करेगा। तो अगर आपकी गाड़ी में mileage कम होने की problem आ रही है तो वहां पर सबसे पहली चीज आपको एयर फिल्टर को क्लीन कराना है, दूसरी चीज स्पार्क प्लग पर आपको ध्यान देना है। अगला जो पॉइंट है वो है Bike राइडर्स के लिए, motorcycle राइडर्स के लिए, जो चेन होती है, अगर आप चेन को सही से ल्यूब नहीं करेंगे, आजकल जो है वो ओरिंग चेन्स आने लगी हैं, वो ड्राई जल्दी हो जाती है, हर पांच छह सौ सात सौ किलोमीटर में उसको जो है चेन ल्यूबिंग की जरूरत पड़ती है। अगर आप ऑयल डाल देते हैं उसमें तो ओरिंग्स जो है वो थोड़ी सी उसकी डैमेज होती हैं, लेकिन चेन जो है वो ऑयल डालें या ल्यूब डालें, लुब्रिकेटेड जरूर होनी चाहिए। अगर चेन लुब्रिकेटेड नहीं है तो जो इंजन की फाइनल ड्राइव ट्रेन है, यानी कि जो पीछे के व्हील पर पावर आ रही है वो चेन के थ्रू आ रही है, अगर चेन ल्यूब नहीं है, वहां पर उसमें लुब्रिकेशन नहीं है, तो चेन जो है वो थोड़ी सी सीज वाला इफेक्ट देगी, जैम चलेगी, सही से जो लिंक्स जो है वो उसके फ्रोजन लिंक्स की तरह बन जाएंगे, सही से फ्रीली इंजन जो है वो पावर व्हील पर ट्रांसमिट नहीं कर पाएगा, तो उसमें भी इंजन पर लोड पड़ेगा, जिस वजह से आपका mileage जो है वो ड्रॉप हो सकता है। अगली चीज मैं जो आपको बताने जा रहा हूं उसमें आप ये सोचेंगे कि ये जो चीज मैं बता रहा हूं इससे mileage का दूर दूर से कोई कनेक्शन ही नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं इसका कनेक्शन है, और कनेक्शन कैसे है वो भी एक्सप्लेन कर देता हूं। इंजन ऑयल, अगर इंजन ऑयल चेंज नहीं करते हैं तो लोग ये समझते हैं कि सिर्फ इंजन खराब होता है, mileage और इन सब चीजों पर अफेक्ट नहीं पड़ता, या फिर परफॉर्मेंस सही नहीं मिलेगा, टॉप स्पीड नहीं आएगी इंजन में, ये सब चीजें। लेकिन अगर इंजन ऑयल सही नहीं है आपके इंजन में तो इंजन के जो पार्ट्स है वो आपस में घिस रहे हैं, बहुत कम क्लियरेंस होता है, आपस में घिस के चलते हैं पार्ट्स, उसके बीच में फिल्म लुब्रिकेशन रहता है, यानी कि इंजन ऑयल की एक फिल्म बनी रहती है जो कि उसको लुब्रिकेट करती है। जब इंजन ऑयल खराब हो जाता है उसके पार्टिकल्स ब्रेक डाउन हो जाते हैं, वो सही से लुब्रिकेशन नहीं प्रोवाइड कर पाता है, तो वो जो फिल्म जो है वो खत्म होने लगती है और इंजन ऑयल पार्ट्स के फेसेस को पकड़ के नहीं रखता है। तो वहां पर क्या होता है, इंजन में सही लुब्रिकेशन ना मिलने की वजह से इंजन जो है वो टाइट सा चलने लगता है और जो आपस में पार्ट्स हैं वो घिसने लगते हैं। इससे इंजन तो खराब हो गई होगा, लेकिन mileage और परफॉर्मेंस भी ड्रॉप होगा और ऊपर से इंजन ओवरहीट भी करेगा। तो इंजन ऑयल का ग्रेड बिल्कुल सही डलवाएं जो कि आपकी यूजर मैनुअल में है, या फिर आप गूगल पे जाके उस पर्टिकुलर व्हीकल के लिए ढूंढ सकते हैं जो कि आप अभी राइड कर रहे हैं। अब अगर आप सही तरीके से राइड नहीं करते हैं, हो सकता है वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, तो लंबी होने दीजिए, लेकिन आपको जो है सारी चीजें बताना मेरा फर्ज है। तो अगर आप सही तरीके से motorcycle को राइड नहीं करते हैं या फिर scooter को राइड नहीं करते, इंस्टेंट एक्सेलरेशन करते हैं, फुल थ्रॉटल पे गाड़ी को चलाते हैं, तो उसमें तो फिर आप कितना ही एयर फिल्टर साफ कर लें, कितना ही स्पार्क प्लग सही कर लें, आपकी motorcycle बिल्कुल ब्रांड न्यू भी हो तो वो mileage नहीं डिलीवर कर पाएगी ढंग से। वो इसलिए क्योंकि आप उसको सही तरीके से राइड नहीं कर रहे हैं। इंस्टेंट एक्सेलरेशन आप पूरा जो देंगे वहां पर भी उससे mileage जो है ड्रॉप होता है। motorcycles में अगर आप क्लच हल्का सा भी दबाकर चलाते हैं motorcycle को तो उससे mileage ड्रॉप होता है, क्लच प्लेट्स भी खराब होती हैं।
और motorcycle का जो क्लच है अगर वो सही से सेट नहीं है, उसका जो ब्रेक लीवर है उसमें प्ले होना चाहिए हल्का सा, उसको लोग ये समझते हैं कि ये लूज है तो हम इसको टाइट कर दें, तो वो जो प्ले खत्म कर देते हैं उससे क्या होता है, हल्का सा क्लच आपका दबा रह जाता है। तो जब क्लच हल्का सा दबा रहता है उस पर आप motorcycle को राइड करते हैं, ना वो सही से परफॉर्मेंस डिलीवर करेगी, ना आपको mileage डिलीवर करेगी और क्लच प्लेट्स भी खराब हो जाएंगी। तो ये कुछ चीजें हैं छोटी मोटी जिस पे आपको ध्यान देना है। सही गियर पर सही आरपीएम पर चलाइए motorcycle को। और एक चीज और कि अगर आप खराब रोड्स पे motorcycle या scooter को चला रहे हैं तो वहां पर भी आप बार बार ब्रेक लगा रहे हैं, बार बार एक्सेलरेट कर रहे हैं, इससे भी जो mileage है वो थोड़ा सा ड्रॉप होता है। अगर आप motorcycle को अपनी एक स्ट्रेस फ्री इंजन आरपीएम पर चलाएंगे, यानी कि 4000 आरपीएम 5000 आरपीएम पर इंजन जो है वो नॉर्मली स्ट्रेस फ्री रहता है एक motorcycle का, तो उस पर जब आप इसको चलाएंगे तो वहां पर जो है 40 45 50 की स्पीड रहेगी। कांस्टेंट स्पीड पर चलाने से mileage जो है वो बहुत अच्छा मिलेगा आपको। और अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो अब बताने जा रहा हूं आपको वीडियो में, जो कि बहुत छोटी चीज है लेकिन mileage को बहुत तेजी से अफेक्ट करती है, तो वो है टायर प्रेशर। अगर आपकी motorcycle का या scooter का टायर प्रेशर सही नहीं है तो वहां पर भी डेफिनेटली आपका mileage ड्रॉप हो जाएगा, क्योंकि टायर प्रेशर सही नहीं होगा तो रोड से जो है ट्रैक्शन बहुत ज्यादा बन जाएगा व्हील का, और व्हील जो है वो हार्ड टू टर्न हो जाएगा, जिस वजह से इंजन को व्हील को घुमाने में लोड आएगा, तो वहां पर भी एक problem हो सकती है। और एक और चीज बता दूं कि अगर आप दो या तीन लोग गाड़ी पर बिठा रहे हैं, जो कि रिकमेंडेड नहीं है तीन लोग बिठाना, तो वहां पर भी mileage ड्रॉप हो जाता है, क्योंकि गाड़ी पर वेट ज्यादा हो जाता है, इंजन पर ज्यादा लोड आता है। तो ये सारी चीजें हैं जिस वजह से आपकी गाड़ी का जो है mileage ड्रॉप हो रहा है, तो इनको जरूर चेक कराइए। पहले छोटी छोटी चीजें चेक कराइए, mileage अगर सही होता है तो ठीक है, और अगर नहीं होता है तो फिर आप स्पार्क प्लग, एयर फिल्टर और इन सब चीजों पर जा सकते हैं। और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन अभी हम सिर्फ बेसिक चीजों के बारे में बात कर रहे हैं आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई और आपकी गाड़ी का mileage बढ़ गया तो इस वीडियो पर वापस आके कमेंट जरूर करना कि आपकी इन चीजों से मेरा mileage जो है वो बढ़ गया है या फिर mileage कम था, मैंने जब गाड़ी को खुलवाया तो वहां पर एयर फिल्टर खराब निकला, जिस वजह से problem आ रही थी। तो ये सारी चीजें मुझे सुनने में बड़ा अच्छा लगता है कि मेरी वजह से किसी की हेल्प हुई है और किसी के पैसे बच गए हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद I like कर दीजिएगा, नहीं पसंद आई कमेंट बताइएगा क्यों नहीं पसंद आई। So guys, thanks for watching, stay tuned, till then wait for my next upcoming interesting videos.